अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Find the number of terms in arithmetic progression six nine twelve and seventy eight up to seventy eight. तो ये हमारे साथ एक क्वेश्चन है, यानी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, यानी इसका मतलब है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन और अर्थमेटिक सीक्वेंस जो है ना ये सेम है। अर्थमेटिक सीक्वेंस और अर्थमेटिक प्रोग्रेशन जो है ना, यानी इसको कहते हैं जब हमारे साथ डिफरेंस बिटवीन टू टर्म्स, यानी difference between two successive terms are same or common is known as arithmetic progressions or arithmetic sequences को कहते हैं। तो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ये हमारे साथ क्वेश्चन है, यानी ए वैल्यू ए वन हमारे साथ सिक्स हो गया, ए वन वैल्यू हमारे साथ सिक्स हो गया, ए टू वैल्यू हमारे साथ नाइन हो गया, so on and A N value हमारे साथ है, यानी नंबर ऑफ टर्म्स हमारे साथ है सेवेंटी एट। तो हम डिफरेंस फाइंड करते हैं, डिफरेंस यानी D equal to A two minus A one. तो ए टू का वैल्यू हमारे साथ है नाइन और माइनस यानी ए वन का वैल्यू हमारे साथ है सिक्स, तो डी हमारे साथ थ्री आ गया, यानी ये डिफरेंस हो गया। तो ये हमारे साथ डी आ गया। अब हम क्या करेंगे, यानी नंबर ऑफ टर्म्स को फाइंड करते हैं। नरम नंबर ऑफ टर्म्स हमारे साथ है, यानी ए एन, ये हमारे साथ फार्मूला है, A N equal to A one plus N minus one D, यानी ये इस फार्मूले के ज़रिए हम नंबर ऑफ टर्म्स को फाइंड करते हैं। तो ए एन वैल्यू हमारे साथ है seventy eight equal to A one value हमारे साथ है सिक्स प्लस यानी एन फाइंड करते हैं माइनस वन और डी वैल्यू हमारे साथ है थ्री, तो हमारे साथ डी वैल्यू थ्री हो गया। अब seventy one equal to six plus ये थ्री जो है ना इसके साथ हम मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री एन आ गया और माइनस थ्री हो गया सेवेंटी एट अपनी जगह पे, और सिक्स से यानी सिक्स से थ्री माइनस करें तो हमारे साथ थ्री आता है प्लस थ्री एन। अब ये थ्री जो है ना यहाँ पे ले आए तो सेवेंटी एट यहाँ पे प्लस है तो माइनस थ्री हो गया और यानी ये थ्री एन हो गया। तो सेवेंटी एट से आप थ्री माइनस करें तो सेवेंटी फाइव आता है और यहाँ पे थ्री आ गया यानी थ्री एन। अब थ्री को बोथ साइड पे डिवाइड करें तो हमारे साथ यानी ये थ्री इसके साथ फिनिश हो गया यानी क्रॉस हो गया और यहाँ पे भी थ्री लगाए तो सेवेंटी फाइव को थ्री पे डिवाइड करें तो ट्वेंटी फाइव आता है। सो नंबर ऑफ टर्म्स हमारे साथ है twenty five. This is the required answer. Thank you for watching.